आपके अपने चैनल जोगी सर की पाठशाला को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube चैनल जोगी सर की पाठशाला में। आज इस वीडियो में हम 10वीं कक्षा के गणित विषय के चैप्टर नंबर 5 समांतर श्रेणियों की exercise 5.2 के प्रश्न नंबर 16 को हल करने जा रहे हैं, जो कि बहुत आसान है, क्योंकि सभी प्रश्न बहुत आसान हैं, हम करते आ रहे हैं। तो आइए इस आसान से प्रश्न को सॉल्व करते हैं। क्या कहता है, वह एपी ज्ञात कीजिए। एपी ज्ञात करनी है अब की बार हमें, जिसका तीसरा पद क्या है, 16 है, और सातवां पद पांचवें पद से 12 अधिक है। ठीक है, देखिए कैसे करते हैं। माना एपी का पहला पद, एपी का पहला पद हमने क्या मान लिया, ए मान लिया, और इसका सारव अंतर, सारव अंतर हमने क्या मान लिया, डी मान लिया। अब क्या कहता है, तीसरा पद 16, हमें यह पता है कि ए एन का फार्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D होता है। तो according to question A three, A three का मान कितना दिया हुआ है, 16। ए थ्री मतलब ए प्लस दो डी बराबर सोलह। ये हमारी समीकरण नंबर 1 बन गई। अब दूसरी बात क्या कहता है, सातवां पद पांचवें पद से अगर हम लिखें, मतलब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ए सात पांचवें पद से, सातवें में से पांचवां घटाएंगे, सातवां पद ज़्यादा है पांचवें से, कितना अधिक है, 12। तो लिखेंगे हम क्या, ए प्लस सात मतलब ए प्लस छः डी माइनस, जब भी माइनस करते हैं तो ब्रैकेट में रखें, बार बार बताता हूँ ये बात, ए प्लस का पाँच डी बराबर है बारह, मतलब ए प्लस छः डी माइनस का ए माइनस का पाँच डी बराबर कितना हो गया, बारह। अब यहाँ से अगर हम देखें ए से ए क्या हो गया, कैंसिल हो गया, छः डी में से पाँच डी गया, कितना हो गया, डी हो गया। सातवां पद, सॉरी पांचवा पद यहाँ पे हमारे पास क्या था, पांचवें में क्या होगा, यहाँ पे चार डी, तो यहाँ पे चार डी होगा, तो छः डी में से चार डी गया, कितना हो गया, दो डी, किसके बराबर हो गया, बारह के, छः डी माइनस फोर डी, ठीक है। तो डी का मान कितना हो गया, बारह बटे दो, कितना आंसर आ जाएगा, छः हो गया, ठीक है। डी का मान किसमें रख दीजिए, समीकरण नंबर 1 में, डी का मान 1 में रखने पर रख दीजिए। ए का मान निकालना हमने, दो गुणा में छः बराबर है सोलह। ए प्लस छः दूनी कितना हो गया बारह, और बारह उधर जाके माइनस कर दीजिए, बराबर है सोलह। तो ए बराबर है सोलह में से बारह घटाएंगे, क्या आ गया चार। अब मुझे ए भी पता चल गया, डी भी पता चल गया, तो आप ए पी निकाल सकते हो। ए पी क्या बनेगी, पहला पद चार, छः जोड़ोगे दस, फिर छः जोड़ोगे सोलह, फिर छः जोड़ोगे बाईस, अट्ठाईस एंड सो ऑन। तो ये आपकी ए पी श्रेणी बन गई। देखा आपने, बहुत ही आसान था। सब आसान है, सब आसान है, सब आसान है। तो अगली वीडियो में हम अगले आसान से प्रश्न के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।